नमस्कार दोस्तों, Arti ki Rasoi में आप लोगों को स्वागत है। तो आज मैं आ गई हूँ गांव की मीठी रेसिपी लेकर। गांव में जब भी लोगों को मीठा खाने का मन करता है तो मार्केट नहीं जाते हैं, क्योंकि मार्केट में इतना नज़दीक नहीं रहता है और इतना लोगों के पास मतलब बजट भी नहीं रहता है कि हर चीज़ मार्केट से ला के खा ले। तो गांव के लोग घर के सामान से ही बहुत अच्छी रेसिपी बनाकर और हेल्दी रेसिपी बनाकर खाते हैं। देखिए, ये तो घी मैं डाल दी हूँ, कढ़ाई गर्म हो गया था, उसमें एक बड़ा चम्मच घी डाली हूँ और एक कप गेहूँ का आटा डाली हूँ। और ये तो हर किसान के पास रहता है, गेहूँ, घी, गुड़, ये तो सब किसान के पास रहता ही है। तो उन लोग घर के सामान से ही बनाकर और अच्छी रेसिपी, हेल्दी रेसिपी खाते हैं। तो देखिए, मैं आज वही बना रही हूँ। और आटा को मैं बिल्कुल धीमी आंच पर भूनना है और धीमी आंच पर भूनते भूनते कम से कम दस पंद्रह मिनट भून, दस मिनट भूनिएगा ना तो ऐसा कलर आ जाएगा एकदम बिल्कुल ब्राउन। अब इसमें से इतना अच्छा खुशबू आएगा ना भूनने के बाद कि पड़ोसन भी आकर बोलेगी क्या बनाई हो, बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है, थोड़ा दिखाओ मुझे भी या थोड़ा मुझे खाने के लिए दो। तो मतलब मांग के भी लोग खाएंगे अगर इतना अच्छा खुशबू इसमें से आता है और टेस्ट लगता है। तो यहाँ पर देखिए मेरा आटा भून गया था तो मैं उसमें चीनी डाल दे रही हूँ। आधा कप मैं चीनी डाल दी हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा कप से था क्योंकि मैं ज़्यादा मीठा नहीं खाती हूँ। आप अपने मीठा जितना मीठा खाते होंगे उसके मुताबिक आप डालिएगा। और यहाँ पर आधा गिलास मैं पानी डाली हूँ, पानी ज़्यादा नहीं डालिएगा इसमें, देखिए जैसा दिख रहा है ना बस इतना ही रखिएगा, सूखा सूखा थोड़ा। और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और थोड़ा सा मुझे ज़्यादा सूखा लग रहा है, मैं थोड़ा सा और पानी डाल दे रही हूँ। पानी डालने से थोड़ा सा ये सॉफ्ट बनेगा, सुखाने में थोड़ा टाइम तो लगेगा लेकिन सॉफ्ट बनेगा, ज़्यादा भी नहीं डालना, नहीं तो फिर सूखेगा ही नहीं। तो देखिए मेरा कितना दानेदार अच्छा हलवा बनकर तैयार हो गया है। और ये हलवा ना गांव में गेस्ट लोग को भी मिलता है। जब गेस्ट लोग आते थे, घर में कुछ नहीं रहता है ना, तो ये घर के चीज़ से इतनी अच्छी रेसिपी बनाकर गेस्ट को दिया जाता था। और इसको किस क्या चीज़ के साथ खाया जाता है, चलिए मैं आगे दिखाऊंगी। और इसमें ऊपर से मैं फिर दोबारा घी डाल दी थी, क्योंकि गांव का हलवा है और घी का टेस्ट ना आए तो फिर हलवा किस चीज़ की। गांव में तो घी का खुशबू का ही, हर घर में घी का खुशबू आता है। तो यहाँ पर चलिए मैं प्लेट में निकाल दे रही हूँ। और इसको क्या चीज़ के साथ खाया जाता है मैं वो भी बताऊँगी आगे कि इसको क्या चीज़ के साथ खाते हैं, मतलब इसका कॉम्बिनेशन क्या है, गाँव के लोग कैसे खाते थे जो कि इतना टेस्टी लगता था। तो देख रहे हैं ना ये मेरा हलवा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो देखिए यहाँ पर आम के अचार, आम के अचार मैं निकाल ले रही हूँ। यह ये हलवा ना आम के अचार के साथ ही खिलाया जाता है और गेस्ट को भी दिया जाता था। इसका कॉम्बिनेशन ना बहुत अच्छा लगता है, आम के अचार और मीठा हलवा। तो गांव में तो गुड़ होता था, मेरे पास गुड़ नहीं था तो इसलिए मैं चीनी डाली हूँ। आप गुड़ होगा तो गुड़ डालिएगा। और video कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले video.